मेरे भाइयों बहनों साथियों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल इजी GARDENING में। फ्रेंड्स, ये वही नींबू का पौधा है जो मैं कटिंग से लगाई थी और जिसका वीडियो शेयर हो चुका है। आई बटन पर मैं लिंक दे रही हूँ, आप ज़रूर देखिएगा उसे। देखिए, मैं इसे रिपोर्ट करने के लिए उखाड़ रही हूँ, परंतु ये उखाड़ने से उखड़ नहीं रहा, जबकि केवल रेत में लगा है, इसमें एक बूंद भी मिट्टी नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि इसकी जड़ें बहुत अच्छे से नीचे तक जमी हुई हैं। साथियों, किचन GARDENING में कभी-कभी बहुत ज़्यादा पेशेंस की ज़रूरत पड़ती है। देखिए इसका उदाहरण कि इस पौधे को मैंने ठंड के दिनों में लगाया था, कटिंग से लगाया था, इसलिए सक्सेस होने में समय भी लगा। परंतु उसके बाद क्या हुआ कि गर्मी का सीज़न आ गया। ये मेरा बहुत ही कीमती पौधा है, इसलिए मैं बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहती थी, इसलिए मैं इसे गर्मी में नहीं लगाई। इसे नींबू के प्लांट की एक कलम आप देख ही रहे हैं, ऊपर से कितना ड्राई हो चुका है। फ्रेंड्स, मेरे नींबू का तीनों कलम सक्सेस हो चुका था, परंतु एक गलती की वजह से वो पौधा नहीं रहा। मैं हमेशा इसे पॉलीथीन में कवर करके रखी थी, परंतु एक दिन के लिए ही मैं पॉलीथीन से बाहर रखी और वो जो पतला पौधा था वो ख़त्म हो चुका, नहीं रहा। तो फिर उसके बाद से मैं इसे बहुत संभाल कर रखी, यहाँ तक कि मैं घर के अंदर ला के रखी फिर बहुत तेज़ गर्मी के समय में। और साथियों, जैसे ही हमारे यहाँ मानसून ने दस्तक दी, मैंने सबसे पहला काम यही किया कि मैं इस नींबू के कलम को आज रिपोर्ट कर रही हूँ। जड़ देख रहे हैं ना आप, देखिए कितना सुंदर जड़ लग रहा है। मुझे बहुत ही बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई क्योंकि मैं इसे कलम से लगाई थी और मुझे इसके जड़ का इंतज़ार था। और देखिए कितना अच्छा जड़ बना है। साथियों, मैं एक हाथ में कैमरा पकड़ी हुई हूँ, एक ही हाथ से वर्क कर रही हूँ, तो दिक्कत तो हो ही रही है मुझे। अब इस कलम को भी देख लेते हैं। यह कलम तो ऊपर से ड्राई होने लगा था, मुझे तो विश्वास भी नहीं था कि ये बच पाएगा भी कि नहीं। इसलिए साथियों, आप विश्वास नहीं करेंगे, मैं पल पल मानसून का इंतज़ार कर रही थी। अब देखिए इसका जड़, और इसका जड़ तो और भी मजबूत वाला बना है। देखिए कुछ रेशे हैं वाइट, लेकिन एक जड़ जो है काफ़ी मोटा बना है, काफ़ी मजबूत जड़ बना है। साथियों, इस जड़ को देखकर मुझे इतनी खुशी हो रही है जिसे मैं शब्दों में नहीं बयां कर सकती। अब आपको प्रूफ मिल गया ना कि किस तरह से कटिंग से नींबू के पौधे हम तैयार कर सकते हैं और हमारे कटिंग में जड़ भी इस तरह से बनेगा। तो आप बिल्कुल भी देर ना कीजिए, इस मानसून आप कहीं से भी कटिंग लाकर लगाइए। मैंने तो गलत समय पे लगाया था, इसलिए बहुत लंबा वेट किया, पर आप सही समय पे लगाएंगे। अभी मानसून का समय है, आप कहीं से भी अच्छा फलदार नींबू के पौधे का अगर कटिंग लगाएंगे तो निश्चित ही आपको बहुत जल्दी इसका रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि मौसम अभी सभी पौधे लगाने का ही है। साथियों, मैं इस रिमझिम बारिश में ही अपने पौधे की रिपोर्टिंग की और वीडियो भी बनाई। वो इसलिए हो पाया कि ऊपर मेरे पास थोड़ा सा शेडी एरिया है, ऊपर मैंने परमानेंट शेड की व्यवस्था की हुई है, वहीं पर बैठ के मैं ये काम कर रही हूँ। लगातार बारिश से छत में चारों ओर पानी ही पानी फैला हुआ है। मुझे यह काम करने में थोड़ी दिक्कत तो हुई। और अंत में सबसे ज़रूरी स्टेप कि जब भी आप नया पौधा रिपोर्ट करेंगे तो फंजीसाइड ज़रूर डालेंगे, जिस तरह से मैं ये साफ नाम का फंजीसाइड डाल रही हूँ। साथियों, नींबू का प्लांट जो है गमले में भी हो सकता है। हमारे बहुत से गार्डनर साथी जो कि गमले में लगाए हुए हैं और बहुत अच्छे से फ्रूटिंग ले रहे हैं। और मैंने तो बता दिया कि आप कलम से भी लगा सकते हैं। तो आप कब लगाने वाले हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और एक नींबू का पौधा आप ज़रूर लगाएं। साथियों, आप सभी जानते ही हैं कि हमारे किचन में नींबू की कितनी ज़रूरत पड़ती है। एक नींबू सूखने के बाद भी हम दोबारा और नींबू खरीद कर लाते ही हैं। तो ज़रूरी है कि घर में अगर नींबू की इतनी ज़रूरत है तो हम अपने गार्डन में भी एक पौधा नींबू का लगा के रखें। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो पर। Good bye.